अलंकार अलंकार क्या है सबसे पहले आज ये बात करेंगे सभी प्रत्योगी परिक्षाओं में अलंकार से सम्मधित प्रिशन पूछे जाते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि साधारन शब्दों में इस अलंकार का अर्थ क्या है अगर हम साधानन शब्दों में अलंकार का अर्थ देखें तो अलंकार का मतलब होता है अलंकृत करना या शोभा बढ़ाना जिस प्रकार से नारी अभुष्णों से अपने शोभा बढ़ाती है उसी प्रकार से कवी अलंकार के द्वारा अपनी कविता की शोभा बढ़ाते है कंगन से हाथ की शोभा होती है कुंडल से कान की हार से गले की शोभा होती है उसी प्रकार से अनुप्रास उपमा आदी अलंकारों का प्रयोग करके कविता के सुझरिय को और आकर्षन को बढ़ाया जाता है यह कविता के अकर्षन को प्रभावशाली बनाता है अलंकार का मतलब यह अभूशन होता है अगर साधारण शब्तों में बात करें तो कभी शब्द विशेश का प्रयोग करता है जब उसे अपनी कविता के चमतकार को बढ़ाना हूँ तो कभी वह अर्थ में इस प्रकार का अलंकार रिशित कर देता है जिससे उसकी कविता की शोभा बढ़ जाए बात करते हैं अलंकार की परिभाशा की शब्द और अर्थ में शब्द और अर्थ दोनों में चमतकार उत्पन करके कविता की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को अलंकार कहते हैं शब्द अलंकार क्या है? जहां शब्दों के कारण किसी रचना में चमतकार उत्पन हो वह क्या है शब्द अलंकार है जैसे चारू चंद्र की चंचल किरणे यहाँ पर चैवर्ण की आवरत्ती है यहाँ अनुप्रास अलंकार है चारू चंद्र की चंचल किरणे यह शब्दों में चै की आवरत्ती हुई है इसलिए कविता में सुन्दर्ता पढ़ गई है चारू चंद्र की चंचल किरणे खेल रही है जल्थल में इस परकार से यहाँ पर कौन सा अलंकार है शब्दा अलंकार अर्थ अलंकार क्या होता है अर्थ अलंकार होता है जहां अर्थों के कारण किसी रचना में चमतकार उत्पन हो उसे अर्थ अलंकार कहते हैं बहां अर्थ अलंकार होता है जिसे उप्मा, रूपक, उत्प्रेक्षा ये सब क्या है परसिद अर्थ अलंकार है इनकी हम आगे के वीडियो में बात करेंगे दोनों का विशेश वरनन करेंगे कि किस प्रकार से शब्दा अलंकार में और अर्थ अलंकार में क्या अंदर होत और अर्थ के करण चमतकार होने पर अर्थालंकार होता है शब्द लंकार में शब्द विशेश के निकाल देने पर चमतकार समाप्त हो जाता है अर्थात जैसे इसमें चारू शब्द हटा दें तो उसका पूरा अर्थ जो है या चमतकार जो है वो समाप्त हो जाएगा इसके इसके स्थान पर यदि हम सुन्दर शब्द रख दें तो इस कविता का पूरा चमतकार समाप्त हो जाएगा समान आर्थी शब्द यानि वैसे ही अर्थ वाला कोई और शब्द भी हम रखतें तो यहां पर कोई चमतकार कविता में नहीं रहेगा इसलिए यहां पर शब्द अलंकार का यूज करके कविता का सुंदर्य बढ़ाने की कोशिश की है यह हो गया हमारा शब्द अलंकार अर्थ अलंकार की अब जैसे इसी का एक और उधारण चमक यह जब मोती पर चमक नहीं है तो उसका कोई महत्व नहीं है अब इसके स्थान पर हम इसके समानार्थी रख दे पानी के जल नीर अंबू तोए तो इसका अलगार समाप्द हो जाएगा क्योंकि केवल पानी का अर्थ है चमक सेश कोई भी शब्द इस अर्थ को प्रकट नहीं करता बिन पानी सबसून मोती मानस चून मोती मानस चून यहीं मोती भी पानी की के बिना शोभा नहीं रप्त कर सकता उसकी चमक यदि नहीं है तो यहाँ पर शब्द अलंकार है उसका मुख चंद्रमा के समान सुन्दर है इस कथन में चमक कारण अर्थ है चांद भी सुन्दर है और उसका मुख भी सुन्दर है यहीं की अर्थ प्रकट हो रहा है यहां कि वह कितनी सुन्दर है चांद के समान यहां चांद का कोई भी समान आर्थी शब्द ताके इंदू यह सब इसके चंद के समान आर्थी शब्द है यहीं हम इने रख दे तो अर्थ का चमतकार समाप्त हो जाएगा उसका मुख चांद के समान सुन्दर है उसका मुख चंद्रमा के समान सुन्दर है अब यहां पर देखिए चंद्रमा से उसकी तुलना की है किसके समान सुन्दर है चंद्रमा के समान सुन्दर है तो यहां कौन सा अलंकार है? अर्थ अलंकार अर्थ बदल रहा है यहांपर तो बात करते हैं शब्द अलंकार की शब्दा अलंकार शब्दा अलंकार में पहला अलंकार है अनुप्रास पहला अलंकार है अनुप्रास अनुप्रास अलंकार का लक्षन क्या होता है अनुप्रास का लक्षन होता है जहां वेंजनों की बार बार आवरिती के कारण चमदकार उत्पन हो जैसे कि हमने पहले देखा था चारूचंदर की चंचल किरने खेल रही है जल्थल में तो यहां पर किसकी आवरिती है वेंजन की आवरिती है वहां कौन सा लंकार होता है अनुप्रास अलंकार होता है चारूचंदर की चंचल किरने खेल रही है जल्थल में यहां चै चै और चै तीन बार चै की आवरिती हुए है जो वेंजन है तो जहां पर वेंजनों की बार बार आवरिती के कारण किसी कवीता में चमतकार आ गया हो उसे कौन सा लंकार कहेंगे अनुप्रास लंकार कहेंगे विशेश बात इस लंकार की क्या है कि वेंजनों की आवरती के साथ स्वर कोई भी आजाए कोई भी स्वर हो अर्थात जहां स्वरों की विशमता होने पर भी वेंजनों की एक क्रम से आवरती हो वहां अनुप्रास अलंकार होता है क्या आजे वीर विपक्ष वै भव देख कर डरते नहीं यहां वे की आवरती हुई है इन लाइनों में आप सो देख सकते हैं सुन सकते हैं क्या आरे वीर व विपक्ष व वे भव देखकर डरते नहीं यहां वे वेंजन की बार बार आवरती हुई है तो ये भी कौन सा अलंकार हुआ अनुप्रास अलंकार हुआ इसमें स्वर्च आए कोई भी हो जैसे हम दिखकर के अन्य उधरन देखिए तरणी तनुजात अमाल तरवर पहुचाए इसमें तीनों में तै तै किया अवरती हुई है तरजकर तरलत रंगों को इंद्र धनुश के रंगों को इसमें भी तै किया अवरती है साधवी सति हो गई साधवी सती सै किया अवरती है तुम संग तुम तुम हिमाल ले शंग आर में चंचल गति सुर सरिता इसमें एक तै तै और तै वर किया आवरती हुई है मैया मैं नहीं माखन खायो माखन खे की आवरती है बसन अमटोरी बोरी बोरी वीरी की आवरती है अब यहाँ देखिए कि स्वर में रे में ए की मात्रा लगी हुई है लेकिन फिर भी अनुपरास अलंकार है स्वर चाहिए कोई भी हो व्यांजन की दियावरती हो रही है तो ये पैचान है अनुप्रास अलंकार की कि वहाँ पर अगर व्यांजन की आवरती है तो वो अनुप्रास अलंकार है सत्य शनेह सी लिसागर से की आवरती मुदित महिपति मंदिर आय मै की आवरती है संसार की समर इस्थली में धीरता धार निकर यहां पर शे की आवरती है और धै की आवरती है मधुर मधुर मुस्कान मनोहर यहां पर मैं की आवरती है बंदव गुरुपद पदुम परागा सुरुचि सुवास सरस अनुरागा यहां पर पे और शैवरती, शै की आवरती है रगुपती राघवर, राजाराम, रै की आवरती है सखी निरख नदी की धारा नै सट सुधरही संत्पन, सत संगति पाई शै की आवरती है सुधा सुरासम साध और असाध हूँ शै और धै की आवरती है बालक बोली बधाउं नहीं तो ही अनुप्रास अलंकार है कोटी कुलिस समबचन तुम्हारा यहाँ पर भी अनुप्रास और उपमा अलंकार है कोटी कुलिस समबचन तुम्हारा तुलना की गई है बचनीगी और करनी करी करी लराई यहाँ पर भी अनुप्रास अलंकार है कानन कठिन भयंकर भारी का कावर किया वरती है कैकिया वरती है तो इस प्रकार से यह हुआ अनुप्रास अलंकार इसके बाद हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे यमक अलंकार तो मैंने इसका link आपको description box में दिया है आप वहां से यमक अलंकार को पढ़ सकते है और यह आपको वीडियो में और कुछ जानना है तो आप comment box में comment करके बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो like जरूर करें और share भी करें सब्सक्राइब ही करें धन्यवार